Hey guys welcome back to new video I hope you guys doing well and keeping safe आज मैं बहुत वक्त के बाद एक लंबी वीडियो कर रहा हूँ। यूजुअली अभी 10-15 सेकंड चल रहा था। जो लोग इस चैनल में पहली बार आ रहे हैं तो मैं उनको बोलूँगा, इस वीडियो को पूरी देखना और उसके बाद सब्सक्राइब करना मत भूलना। आपका सपोर्ट चाहिए मुझे, आपकी एंगेजमेंट चाहिए मुझे। मैं बताऊँगा क्यों। तो दोस्तों, आज जो मैं बात करने जा रहा हूँ आपसे, वो बहुत ही एक क्रिटिकल इशू है, बहुत ही सेंसिटिव इशू है और वो इशू है आलोचना। आलोचना करना क्या जुल्म है? क्या एक जुर्म है? ये इस पे आज बात करेंगे आलोचना के ऊपर। आलोचना कैसी होती है? तो दोस्तों, आलोचना जो होती है वो दो तरीके की होती है। एक होती है पॉजिटिव, एक होती है नेगेटिव। कई लोग अभी सोच लेंगे, एज्यूम कर लेंगे, यार इन्होंने कंस्ट्रक्टिव आलोचना नहीं बोली, कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म नहीं बोला। तो दोस्तों, कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म ना, वो क्या होता है, वो आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसे लेते हो। सामने वाला बंदा कंस्ट्रक्टिवली बता सकता है, जो कि बहुत ही कम चांसेस होते हैं, बट सामने वाले बंदे के ऊपर, जिसके ऊपर आलोचना करी जा रही है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो उसको कैसे लेता है, पॉजिटिवली लेता है या फिर नेगेटिवली लेता है। अगर पॉजिटिवली लेता है तो वो कहीं ना कहीं जो है इंप्रूवमेंट करने की सोचेगा। अगर नेगेटिवली लेता है तो वो आपकी आवाज़ को दबाएगा, आपको दबाएगा, आपको नहीं सुनना चाहेगा, वो सारी कोशिश करेगा कि आप आलोचना करने को बंद कर दो। ठीक है, आलोचना करनी बंद कर दो आप, सबसे बेस्ट तरीका है। तो इससे होता क्या है, अगर आलोचना होती है तो उससे इंप्रूवमेंट आ सकती है अगर वो कंस्ट्रक्टिव ले। और दूसरी तरीके है कि अगर आलोचना हो रही है, वो डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा, वो इम्प्रूव नहीं करना चाहता, वो रेजिस्टेंट है, तो वो जो है आपको दबाएगा, आपकी बातों को जो है गुमराही बताएगा। और इस तरीके से जो है ना आप एक आइसोलेटेड एनवायरनमेंट में जाओगे, क्योंकि बहुत सारे जो लोग होते हैं ना, वो जो होते हैं ना क्रिटिसिज्म को अप्रिशिएट नहीं करते विद ओपन आर्म्स, वो इसको ना रिजेक्ट करते हैं मोस्ट ऑफ the people, इसलिए वो ग्रो भी नहीं कर पाते हैं। ये भी एक रीज़न है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम क्रिटिसिज्म को कैसे लेते हैं और सामने वाला बंदा किस तरीके से लेता है उसको। तो गाइस, आजकल जो आपको पता ही है कि कुछ लोग हैं हमारे यहाँ पर जो है क्रिटिसिज्म को ना मतलब दबाया जा रहा है, क्रिटिसिज्म हम नहीं कर सकते, लेकिन क्रिटिसिज्म करने के भी तरीके होते हैं। ये भी एक बहुत बड़ा इशू कि क्रिटिसिज्म को करा किस तरीके से जा रहा है। तो गाइज मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, क्रिटिसिज्म करो आप, पॉजिटिव करो या नेगेटिव करो, करो, मना नहीं कर रहे, करना चाहिए, करना ज़रूरी है, लेकिन रेस्पेक्टफुल मैनर में करना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप अपना काम रेस्पेक्टफुल मैनर से करेंगे, पूरी तहजीब से करेंगे ना, तो कोई आप पे उंगली नहीं उठा सकता। रही बात सच और झूठ की, तो सच जो होता है ना वो फैक्ट पे डिपेंडेंट होता है। अगर फैक्ट ही है, वो बिल्कुल प्योर फैक्ट है, that is truth. अगर उसका जो एक एलिमेंट है फैक्ट, उसका दस परसेंट है, दूसरा एलिमेंट है आपका ओपिनियन है, आपका जो है पर्सपेक्टिव है, and that is very subjective, तो वो सच की डेफिनेशन में नहीं आएगा, that is subjective.
अब क्या है कि अब आप ये देखो कि वो सब्जेक्टिव हो जाएगा। तो आपको देखना पड़ेगा कि आप किस लहजे में बात कर रहे हो और किस सेंस में आप बात कर रहे हैं। राइट तो ये बहुत ज़रूरी है। बाकी मैं आपको ये कहना चाहता हूँ यार मतलब मैं काफ़ी टाइम से कोशिश कर रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच पाऊँ, बात अपनी रख पाऊँ और एक ठीक बात करूँ। वो तभी हो पाएगा जब आप जो है ना इसको स्प्रेड करेंगे। नए लोग हैं भाई, मैं मानता हूँ नए लोग हैं, लेकिन आप हिम्मत दोगे ना तो ही आगे बढ़ पाएँगे और ठीक बात करेंगे, ये मेरा वादा है आपसे, ये मेरा वादा है, ठीक है? तो क्रिटिसिज्म करो, आपका अधिकार है, आलोचना करो आप, लेकिन रेस्पेक्टफुल मैनर में करो और सही आलोचना करो। ये नहीं कि ज़बरदस्ती का रगड़ा लगा रहे हो, ज़बरदस्ती का रगड़ा नहीं लगाना। सोचो, समझो, उसके बाद आलोचना करो, राइट? तो मुझे लगता है कि मैंने अपनी बात को रखा है। आप मुझे बताइएगा आपका फीडबैक कैसा है। आप भी CRITICISE करो मुझे, पॉजिटिवली करो, नेगेटिवली करो, लेकिन CRITICISE करो। और बाकी आपकी मर्जी है, मैंने आपको बोला रेस्पेक्टफुल मैनर में करना आपकी मर्जी है। और ये रूल सब पे अप्लाई होता है, आप कहीं पर भी काम करते हैं, कुछ भी आपको दिखता है गलत तो फिर आप CRITICISE कर सकते हैं और हमारी जो डेमोक्रेसी है वो इसका अधिकार हमको देती है। Thank you so much everyone for your time and response. Love you all, please take care, stay safe. Thank you so much. जय हिंद।